Hello everyone, welcome back to my channel XriGyan। और आज हम क्लास इलेवेंथ की Geography के थर्ड चैप्टर को कवर करने वाले हैं, जिसका आज का टॉपिक है Brahmaputra river. तो अगर आपने इससे पहले फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। फर्स्ट और सेकंड पार्ट में हमने इंदस रिवर और गंगा रिवर, साथ ही साथ कुछ टर्म्स जैसे कि catchment area, glaciers, meanders, इन सब चीज़ों को कवर किया था। तो फर्स्ट और सेकंड पार्ट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हम प-, बढ़ते हैं ब्रह्मपुत्र नदी की ओर। ये देखिए the Brahmaputra system. The Brahmaputra one of the largest river of the world. याद रखिएगा, one of the largest river of the world, इसीलिए ये स्टडी करना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। इसका origin कहाँ है? इसका origin है चेमायुंगदुंग ग्लेशियर में, ठीक है। और चेमायुंग, चेमायुंगदुंग ग्लेशियर जो है वो कैलाश रेंज की माउंटेन्स में आता है, मानसरोवर लेक के पास, ठीक है। एक बार फिर से देखिए, Brahmaputra river वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट रिवर है और इसका origin कहाँ है? Chemayungdung glacier, Kailash range, near Mansarovar lake, ठीक है। From here it transverse eastward, east की ओर बहना शुरू करती है। लॉन्गिट्यूडनली, लॉन्गिट्यूडनली मतलब इस तरह से, ठीक है, सॉरी इस तरह से। उसके बाद, और ये कितना डिस्टेंस कवर करती है? डिस्टेंस कवर करती है लगभग 1200 kilometre. Longitudinally for a distance of nearly 1200 kilometre in a dry and flat region. सूखे और समतल मैदान से होकर साउदर्न तिब्बत में आकर बहती है। और यहाँ ये किस नाम से जानी जाती है? सांगपो। तो ब्रह्मपुत्र नदी का एक अनदर नेम आपको याद रहेगा, सांगपो। याद रखिएगा, Tsangpo is the another name of Brahmaputra. Tsangpo river का मतलब क्या है? tsangpo river का मतलब है प्यूरिफायर। क्या है tsangpo river का मतलब? प्यूरिफायर, ठीक है। तो ये भी याद रखना थोड़ा ज़रूरी हो जाता है। The Rango Tsangpo is the major right bank tributary of this river in, तो इसकी राइट बैंक tributary है तिब्बत में रांगो सांगपो।
ठीक है, It emerges as the tribu-, turbulent and dynamic river after carrying out a deep gorge in central Himalaya near Namcha Barwa. तो नामचा बरवा के पास जब ये एक जॉर्ज क्रिएट करती है, एक बहुत ही गहरी खाई की तरह निर्माण करती है, खाई नहीं घाटी की तरह, तो वहाँ जब ये कटाव करती है तो क्या होता है कि इसकी स्पीड बढ़ जाती है। ठीक है, जबकि ये जब तिब्बत में रहती है तो फ्लैट इलाके में रहती है, ड्राई इलाके में रहती है तो ड्राई इलाके से इसको स्पीड नहीं मिल पाती। बट जब ये नामचा बरवा से माउंटेन को काटती हुई एंटर करती है तब मा-, नामचा बरवा की हाइट देखो seven thousand seven hundred fifty five metre है, तो इस वजह से जब ऊंचाई से नीचे की ओर आती है तो इसकी स्पीड बढ़ जाती है। The river emerges from the foothills under the name of Siang और दिहांग। तो जब ये अरुणाचल प्रदेश में घुसती है तो इसको दिहांग नाम से जाना जाता है। दिहांग को कुछ वहाँ के जो ट्राइबल लोग हैं वो सियांग नाम से भी बुलाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ब्रह्मपुत्रा का नाम क्या था? सांगपो। सांगपो में याद रखिएगा टी साइलेंट है, सांगपो। सांगपो में टी भूल मत जाइएगा। सांगपो के बाद जब अरुणाचल में घुसता है तब दिहांग, क्या नाम है? दिहांग। It enters India west of Sadiya town in Arunachal Pradesh. तो सदिया से होकर ये अरुणाचल प्रदेश में एंटर करता है। ठीक है, और वहाँ कैसे बहता है? South west. It receives it main left bank tributary. इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है? लेफ्ट बैंक दिबांग और सिकांग। तो दिबांग और सिकांग के नाम से जाने जाने वाली एक लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, और साथ ही साथ लोहित। और उसके बाद ये किस नाम से जानी जाने लगती है? ब्रह्मपुत्रा। तो ब्रह्मपुत्रा नदी के दो, दो नाम हैं। दो नाम कौन कौन से? एक सांगपो और एक, एक और नाम था ना, बताओ, सांगपो और दिहांग। ठीक है, सांगपो और दिहांग। दिहांग अरुणाचल प्रदेश में, सांगपो तिब्बत में, और उसके बाद ब्रह्मपुत्रा नदी में दो नदियां आकर मिलती हैं, एक दिहांग, अ, एक दिबांग और एक लोहित। इन दोनों नदियों के मिलने के बाद इस नदी का नाम क्या हो जाता है? ब्रह्मपुत्रा। ठीक है, ब्रह्मपुत्रा नदी में जो आसाम वैली है, आसाम वैली में ब्रह्मपुत्रा लगभग साढ़े सात सौ किलोमीटर की जर्नी को कवर करती है और ढेर सारी tributaries इसमें आकर मिलती हैं। ठीक है, तो इसकी जो मेजर लेफ्ट बैंक tributaries हैं वो है बूढ़ी दिहांग, धनसिरी, ठीक है, और राइट बैंक tributaries में सुबनसिरी, कामेंग, मानस। याद रखिएगा मानस नदी के पास एक मानस नाम का नेशनल पार्क भी है, मानस नेशनल पार्क एंड संकोश। ठीक है, तो tributaries याद रखिएगा। लेफ्ट बैंक tributaries कौन कौन सी है? बूढ़ी दिहांग, धनसिरी, ठीक है, और राइट बैंक tributaries है सुबनसिरी, कामेंग, मानस और संकोश। यहाँ तक याद रहेगा। इसके बाद अब सुबनसिरी को देखते हैं। The Subansiri which has its origin in Tibet. तो ब्रह्मपुत्रा का origin भी तिब्बत और सुबनसिरी का origin भी तिब्बत। ठीक है, ये एंटीसीडेंट रिवर है। The Brahmaputra enters into Bangladesh. कहाँ एंटर कर जाती है बांग्लादेश? ब्रह्मपुत्रा बांग्लादेश में। बांग्लादेश में एंटर करने के बाद बांग्लादेश में एंटर कहाँ से करती है? धुबरी के पास। ठीक है, धुबरी के पास ये बांग्लादेश में जाती है, साउथवर्ड बहती है वहाँ पे, और इन बांग्लादेश तीस्ता नदी इसको ज्वाइंट कर लेती है। तीस्ता नदी इसको राइट बैंक से ज्वाइन कर लेती है और यहाँ से ये नदी किस नाम से जानी जाने लगती है? जमुना। तो देखो ब्रह्मपुत्रा नदी को सबसे पहले सांगपो, फिर दूसरी बार हुआ दिहांग, तीसरा हो गया ब्रह्मपुत्रा और चौथा हो गया जमुना। ये सारे नाम किसके हैं? ब्रह्मपुत्रा नदी के। I hope आपको इतना पता होगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस क्लास का फ्री में फ़ायदा उठा पाएँ। It finally merges with the river Padma. अब ये पद्मा नदी में आकर लास्ट में मिल जाती है। कौन सी नदी में आकर मिलती है? Padma, which falls in the Bay of Bengal. तो पद्मा नदी कहाँ आकर मिलती है? बे ऑफ बंगाल में गिरती है। Brahmaputra is well known for flood. Brahmaputra नदी आसाम में बहुत ज़्यादा बाढ़ लेकर आती है। इसका भी एक रीज़न है। देखो मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था, यहाँ देखो कि जब ये डीप जॉर्ज नामचा बरवा से आती है ना, तो नामचा बरवा का हाइट 7755 मीटर है। और इससे पहले ये क्या करती है कि यहाँ तिब्बत में टर्ब्यूलेंट मतलब इसकी स्पीड जो है वो लगभग लगभग ठीक ठाक रहती है, बहुत ज़्यादा स्पीड नहीं होती है, बट ये कार्व करती है। वहाँ कटाव करके जो भी सेडिमेंट्स होता है वो हिमालय के ऊपर से जब आती है तो बहुत स्पीड में आती है। तो स्पीड में आने की वजह से क्या होता है कि अपने साथ जो सेडिमेंट्स लेकर आती है वो बहुत ज़्यादा बाढ़ का रीजन बन जाते हैं। ठीक है। The Brahmaputra is well known for floods, channel shifting. मैंने बताया ना कि वो बहुत ज़्यादा सेडिमेंट्स लेकर आती है और सेडिमेंट्स लाने की वजह से क्या होता है, इसको शिफ्ट करना पड़ता है। देखो कैसे, मान लो कि ये नदी है, ये इस तरह से बह रही है। अब इसने जो सेडिमेंट्स लेकर आया, ये जो सेडिमेंट्स लेकर आ रही थी वो यहाँ उसने जमा कर दिया। तो जमा करने के बाद इसको डायरेक्शन बदलना पड़ेगा। तो फिर जब वो यहाँ से आके यहाँ देखेगी कि सेडिमेंट जमा है तो वो इधर से बहना शुरू कर देगी और इस तरह से इसका डायरेक्शन क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा। और जब नई डायरेक्शन से कोई नई नदी अचानक बहने लगेगी तो क्या क्रिएट करेगी, फ्लड क्रिएट करेगी। एम आई राइट? और साथ ही साथ जो नदियों के साइड के हिस्से होते हैं, नदियों का जो बैंक होता है, नदियों का किनारा होता है, उसको क्या करती हैं ये, बहुत बुरी तरह से इरोज करती हैं, इरोड करती हैं, काटती हैं, नदियों को बहुत काटती हुई लेकर जाती है। ठीक है। इसकी जो tributaries हैं ये बहुत लार्ज हैं और लार्ज क्वांटिटी ऑफ सेडिमेंट्स लेकर आती हैं, ढेर सारे सेडिमेंट्स लेकर आती हैं। साथ ही साथ इस इलाके में नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी अच्छी बारिश होती है, तो इस वजह से भी क्या होता है कि इनका जो catchment area है वो ज़्यादा बढ़ जाता है, इनमें पानी की जो क्वांटिटी है, वाटर की जो क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो I hope कि आपको ये पूरा Brahmaputra river अच्छे से समझ में आया होगा। आशा करता हूँ कि आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर चुके हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।